यूपी के जिला बरेली में जद दगर साना छेट के रहपुरा चौधरी गाउं में नवजात को बोरे में लपेट कर फेकने वाली महिला को आकरिकार पुलिस ने ट्रेस कर लिया है उसे पूश्ताच के बाद बाल कल्यान समीती के सामने पेश किया गया इस दोरान महिला ने गलती से क्यारत हुए बताया कि नवजात महिला की बेटी का बच्चा था उसकी बेटी के बहनोई के भाई से प्रेम संबन थे इस से वह गर्वती हो गई लोक लज्जा के कारण महिला ने बच्चे को जाड़ियों में फेक दिया था साथ ही उसने ये भी बताया कि उसने बड़ी बेटी के देवर से छोटी बेटी की शादी करा दी है परिवार बच्चे को अपनाने के लिए भी तयार है लेकिन बाल कल्याण समीती की टीम ने बच्चा उनका है इसके सबूत मांगे है अब वे सबूत देगी तो नियमानुसार बच्चा उन्हें दे दिया जाएगा बाल कल्याण समीती की अध्यक्ष दिनेश चंद्रा का कहना है कि नवजात को फेकने वाली महिला को पुलिस ने बाल कल्याण समीती के सामने पेश किया था महिला ने खुद को बच्चे का नानी बताया है महिला के अनसार उसने छोटी बेटी की शादी बड़ी बेटी के देवर से करा दी है यह बच्चा उनका है इस संबन में उनसे साक्ष मांगे गए हैं महिला के सामने आने के बाद अब पुलिस ने भी जो है वो अपनी कारवाई रोग दी है और महिला से साक्ष मांगे गए हैं महिला के साक्ष देने के बाद बच्चा उनके सुपोर्ट कर दिया जाएगा